पिछले वीडियो में हमने Psilotum की एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी और इंटरनल स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ा था। हमने स्टडी किया था कि जो Psilotum में एक राइजोम पार्ट होता है जो अंडरग्राउंड होता है, डाइकोटोमसली ब्रांच्ड होता है, इस पर राइजोइड्स प्रेजेंट होते हैं, रूट्स एब्सेंट होती है और इस राइजोम से ऊपर की तरफ एरियल शूट निकलता है। एरियल शूट भी डाइकोटोमसली ब्रांच्ड होता है। इस पर स्पायरली अरेंज्ड लीव्ज पाई जाती है। लीव्ज में स्टोमेटा नहीं होते, लीव्ज में वैस्कुलर सप्लाई भी नहीं होती है। इसके अलावा हमने देखा था कि जो एरियल शूट है उस पर स्पायरली अरेंज्ड स्पोरेंजियम भी पाई जाती है। आज हम Psilotum की स्पोरेंजियम के बारे में स्टडी करेंगे। Psilotum में जो स्पोर का प्रोडक्शन होता है वो विशेष प्रकार की संरचनाओं में होता है जिन्हें स्पोरेंजिया कहते हैं। ये स्पोरेंजिया एरियल शूट पर पाई जाती है और एरियल शूट के जो दूरस्थ सिरे होते हैं वहाँ पर स्पोरेंजिया स्पायरली अरेंज्ड या सर्पिलाकार रूप से व्यवस्थित होती है। जैसा कि हमने राइनिया में पढ़ा था कि जो स्पोरेंजिया है वो एरियल शूट की ब्रांचेज के टिप पर पाई जाती है, जबकि Psilotum में ऐसा नहीं होता, उसमें स्पोरेंजिया टर्मिनल नहीं होती है। Psilotum में जो स्पोरेंजियम होती है वो एक शॉर्ट स्टाक्ड ट्राइलोब्ड स्ट्रक्चर होती है जिसके साथ एक बाइलोब्ड फोलियर अपेंडेजेज संबंधित रहता है। अर्थात जो स्पोरेंजिया होती है उस, उसमें एक छोटा स्टाक या वृंत पाया जाता है और जो स्पोरेंजिया है वो त्रिपालित संरचना है और इस स्पोरेंजिया के साथ एक द्विपालित फोलियर अपेंडेजेज भी जुड़ा हुआ रहता है। जो स्पोरेंजियम है इसमें तीन चैम्बर्स पाए जाते हैं और प्रत्येक जो चैम्बर है उसमें स्पोरोजिनस टिश्यू पाया जाता है और प्रत्येक जो स्पोरोजिनस टिश्यू है उसकी कुछ सेल्स स्पोर मदर सेल्स का काम करती है और स्पोर बनाती है। शेष कोशिकाएँ डिसइंटीग्रेट या विघटित होकर के नोरिशिंग फ्लूइड या पोषण का कार्य करती है। जैसा कि डायग्राम बी में दिखाया गया है कि Psilotum जो है उसमें जो स्पोरेंजियम है उसमें एक सिंगल वैस्कुलर सप्लाई एंटर करती है जो उसके स्टाक में जाती है और इसके जो ट्राइलोकुलर पार्ट है या जो त्रिकोष्ठकीय भाग है उसके नीचे यह सप्लाई तीन भागों में बंट जाती है। इसका जो अपेंडेजेज है या जो उपांग है, बाइलोब्ड उपांग, बाइलोब्ड अपेंडेजेज, उसमें कोई भी वैस्कुलर सप्लाई एंटर नहीं करती है। स्पोरेंजियम का जो डेवलपमेंट है वो यूस्पोरेंजिएट प्रकार का होता है और जो बावर साइंटिस्ट थे उनके अनुसार जो स्पोरेंजियम जो होती है वो बाइलोब्ड जो अपेंडेजेज है उसकी ऊपरी सतह पर एक आउटग्रोथ के रूप में बनती है, जबकि साइंटिस्ट बायर होस्ट ने इस व्यू का विरोध किया और उन्होंने कहा कि जो स्पोरेंजियम जो है वो बाइलोब्ड अपेंडेजेस से पहले बनती है और बाइलोब्ड अपेंडेजेज जो स्पोरेंजियम का स्टाक है उससे लेटरल आउटग्रोथ या पार्श्वीय अतिवृद्धि के रूप में बनता है। यहाँ जो डायग्राम दिखाया गया है इसमें हम बायर हास्ट के व्यू को स्टडी करेंगे। जो प्रत्येक लेटरल आउटग्रोथ जिससे स्पोरेंजियम बनती है और यह जो आउटग्रोथ है यह एरियल शूट पर बनती है और यह जो आउटग्रोथ होती है यह एक एपिकल सेल के द्वारा ग्रो करती है और एक मल्टी सेलुलर फर्टाइल स्टाक बनाती है।
जैसा कि डायग्राम ए में बताया गया है। और इस मल्टी सेलुलर या बहुकोशिकीय जो फर्टाइल स्टाक है, इसके शीर्ष पर तीन इनिशियल सेल्स बन जाती है और प्रत्येक जो इनिशियल सेल है वो पेरिक्लाइनल डिवीजन से डिवाइड होती है, यानी परिधीय डिवीजन, परिधीय विभाजन से डिवाइड होती है और प्रत्येक जो इनिशियल है उसमें परिधीय विभाजन होने से बाहर की तरफ एक आउटर प्राइमरी वाल इनिशियल और अंदर की तरफ एक इनर प्राइमरी स्पोरोजिनस सेल बनती है। जो प्राइमरी वॉल इनिशियल है उसमें अब बहुत सारे पेरिक्लाइनल और एंटीक्लाइनल विभाजन होते हैं। पेरिक्लाइनल और एंटीक्लाइनल विभाजन से तात्पर्य परिणतिक और अपनतिक विभाजन होते हैं, जिससे स्पोरेंजियम की वॉल बन जाती है, जबकि प्राइमरी स्पोरोजिनस सेल में विभाजन होने से बहुत सारे स्पोरोजिनस सेल्स बनती है। उनमें से कुछ स्पोरोजिनस सेल्स बाद में स्पोर मदर सेल बनाती है और जिनसे स्पोर्स बनते हैं, और बाकी जो स्पोरोजिनस सेल्स होती है वो डेवलपिंग स्पोर्स के नोरिशमेंट के काम आती है। तो इस प्रकार जो शुरू में एक आउटग्रोथ बनी थी उसमें तीन जो इनिशियल सेल्स बने थे और उन तीन इनिशियल सेल्स से तीन अलग-अलग पार्ट में, तीन अलग-अलग लोक्यूल में स्पोरोजिनस टिश्यू बनता है। जो Psilotum की स्पोरेंजियम है इसकी मॉर्फोलॉजी को दो तरीके से समझाया गया है। जो साइंटिस्ट बावर हैं वो कहते हैं कि जो इसमें बाइलोब्ड अपेंडेजेस होता है वह एक स्पोरोफिल है और जिस की डोर्सल सरफेस पर एक ट्राइलोक्यूलर स्पोरेंजियम बनती है। अर्थात बावर के अनुसार जो बाइलोब्ड अपेंडेजेस है वह पहले बनता है और स्पोरोफिल की तरह है, जिसके डोर्सल सरफेस पर एक ट्राइलोक्यूलर स्पोरेंजियम बन जाती है। जबकि बायर हास्ट के जो अनुसार जो बाइलोब्ड अपेंडेजेस है वह स्पोरेंजियम स्टाक से एक लेटरल आउटग्रोथ के रूप में बनता है और बायर हास्ट जो है स्पोरेंजियल स्टाक को एक फर्टाइल एक्सिस या अक्ष मानते हैं, जिसके शीर्ष पर एक स्पोरेंजियम पाई जाती है और जिससे एक लेटरल आउटग्रोथ के रूप में बाइलोब्ड अपेंडेजेस निकलता है। इसके अलावा बायरहास्ट ने यह भी ऑब्जर्व किया कि जो स्पोरेंजियम में जो आर्चिस्पोरियम या जो स्पोरोजिनस टिश्यू है वो तीन अलग-अलग इनिशियल सेल से बनता है और स्पोरेंजियम के जो तीनों लोक्यूल या कोष्टक है उनमें अलग-अलग वैस्कुलर सप्लाई होती है। इन दो ऑब्जर्वेशन के आधार पर उन्होंने यह भी कंक्लूड किया कि ये जो ट्राइलोब्ड स्पोरेंजियम होती है यह एक सिनेंजियम है जो तीन स्पोरेंजिया के फ्यूजन से बनती है। स्टूडेंट्स, जो Psilotum के स्पोरेंजियम पर एक शॉर्ट नोट पूछा जाता है तो आप उसको शॉर्ट नोट जो 40 से 15 वर्ड्स का होता है उस आधार पर इसको तैयार करना है। इसको हम एक बार दोबारा रिवाइज कर लेते हैं। तो जिसको हम अगर ये क्वेश्चन आता है तो हम इसे इस प्रकार से लिख सकते हैं। Psilotum में स्पोरेंजियम एरियल शूट पर पाई जाती है। यह एरियल शूट पर स्पायरली अरेंज्ड होती है। Psilotum में जो स्पोरेंजियम है टर्मिनल नहीं होती है। Psilotum में स्पोरेंजियम एक शॉर्ट स्टाक्ड ट्राइलोब्ड स्ट्रक्चर है जिससे एक बाइलोब्ड फोलियर अपेंडेजेस जुड़ा हुआ रहता है। इसके प्रत्येक लोक्यूल में या प्रत्येक चैम्बर में स्पोरोजिनस टिश्यू पाया जाता है। यह स्पोरोजिनस टिश्यू से स्पोर मदर सेल बनती है और इन स्पोर मदर सेल से आगे स्पोर्स बनते हैं। स्पोरेंजियम का डेवलपमेंट यूस्पोरेंजिएट प्रकार का होता है। साइंटिस्ट बावर के अनुसार बाइलोब्ड अपेंडेजेस पहले बनता है और उसकी अडेक्सियल या डोर्सल सरफेस पर स्पोरेंजियम एक आउटग्रोथ के रूप में बनती है, जबकि साइंटिस्ट बायरहास्ट के अनुसार जो स्पोरेंजियम है यह पहले बनती है और इसके स्टाक से अतिवर्धी या लेटरल आउटग्रोथ के रूप में बाइलोब्ड अपेंडेजेस बनता है। और हमने जो स्टडी किया था वो बायरहास्ट का व्यू स्टडी किया था, जिसमें हमने देखा स्टेम से एक लेटरल आउटग्रोथ निकलती है जिसके इस लेटरल आउटग्रोथ के अंतिम सिरों पर तीन इनिशियल सेल्स बन जाती है। इन इनिशियल सेल्स में पेरिक्लाइनल विभाजन होता है तो बाहर की सेल्स तरफ वाल सेल बनती है और अंदर की तरफ प्राइमरी स्पोरोजिनस सेल बनती है, प्राइमरी वाल सेल से वाल बनती है और प्राइमरी स्पोरोजिनस सेल से स्पोर मदर सेल्स बनती है, जो आगे जाकर के स्पोर बनाती है। और स्पोरेंजियम की मॉर्फोलॉजी के बारे में भी दो व्यूज दिए गए हैं। जो बावर हैं वो बाइलोब्ड अपेंडेजेज को स्पोरोफिल लाइक स्ट्रक्चर मानते हैं, जिसकी डोर्सल सरफेस पर लेटरल आउटग्रोथ के रूप में एक ट्राइलोक्यूलर यानी तीन कोष्टक वाली स्पोरेंजियम बनती है। जबकि बायरहास्ट के अनुसार जो फोलियर अपेंडेजेज है वो स्पोरेंजियल स्टाक की अतिवृद्धि है। उनके अनुसार जो स्पोरेंजियल स्टाक है वह एक फर्टाइल एक्सिस या अक्ष है, जिसके शीर्ष पर स्पोरेंजियम पाई जाती है और इससे एक लीफ लाइक अपेंडेजेस निकलता है जो बाइलोब्ड होता है। और उन्होंने यह भी ऑब्जर्व किया था कि इस फर्टाइल एक्सिस के शीर्ष पर तीन अलग-अलग इनिशियल सेल्स बनती है, या हम ऐसे कह सकते हैं कि इसमें तीन सेपरेट स्पोरेंजियल इनिशियल्स होते हैं और इसमें जो तीन कोष्टक होते हैं उनमें अलग-अलग वैस्कुलर सप्लाई पाई जाती है। और इस आधार पर हम ऐसे भी कह सकते हैं कि यह जो स्पोरेंजियम बनी है Psilotum में, यह तीन स्पोरेंजिया के फ्यूजन से बनती है, इसलिए हम इसे सिनेंजियम भी कहते हैं।